So good morning friends, welcome to my channel Edward Wings. And आज हम JKPSC assistant registrar cooperative societies पर दूसरा लेक्चर जो है, दूसरी क्लास लेकर जो है आपके सामने हैं। एंड आज का टॉपिक जो हमारा रहेगा वो है 97th constitutional amendment act of 2011, जो कि Co-operative societies को कॉन्स्टिट्यूशनल का दर्जा जो था वो दिलवाता था। तो पीडीएफ जो है इसकी वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। एंड फिर भी किसी को अगर टेलीग्राम लिंक जो है वो ओपन नहीं हो रहा है तो अबाउट सेक्शन जो है इस चैनल का उसमें जाइएगा, वहाँ पर ईमेल आईडी जो है वो प्रोवाइडेड होगी, तो आप उस ईमेल आईडी पर अपना नंबर जो है ड्रॉप कर दीजिएगा, तो मैं आपको अल्टीमेटली डायरेक्टली ही यहाँ से ऐड कर दूंगा अगर जिसको प्रॉब्लम आ रही है टेलीग्राम लिंक पर। तो आइए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो आज जो है मैंने स्लाइड्स जो पीपीटी पर स्लाइड्स बनाई हैं। पिछली बार जो है काफ़ी बच्चों का कहना था कि डार्क बैकग्राउंड जो है वो उसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हो रही थी, लंबा लेक्चर जो है ज़्यादा देर डार्क बैकग्राउंड पर देखना मुश्किल रहता है। तो आज मैंने पीपीटीज़ पर स्लाइड बनाई है एंड लाइट बैकग्राउंड जो है उसका इस्तेमाल किया है। तो I hope अब किसी को प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। एंड फिर भी प्रॉब्लम अगर आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ताकि अगली बार से हम बिल्कुल वाइट एंड ब्लैक ही सिर्फ बैकग्राउंड जो है उसका इस्तेमाल करेंगे, बाकी कोई कलर हम यूज़ नहीं करेंगे। तो आज स्टार्ट करते हैं लेक्चर। तो सबसे पहले तो 97th Constitutional Amendment Act जो है वो 2011 जो है उसमें आया। एंड 2011 में जो था कॉन्स्टिट्यूशन में जो है दोनों सदनों से जो है ये इसको पास किया जाता है और Co-operative societies को constitutional status दिया जाता है और इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन के एम्बिट के अंदर जो है पूरी प्रोटेक्शन जो है वो दी जाती है। इस Constitutional Amendment Act से क्या होता है कि भारत के संविधान में तीन नए आर्टिकल्स जो हैं उनको ऐड किया जाता है और एक नया पार्ट जो है वो ऐड किया जाता है। तीन नए आर्टिकल जो ऐड किए जाते हैं उनमें article 19 clause 1 sub clause C add की जाती है, साथ साथ आर्टिकल 43 बी ऐड किया जाता है and article 243 Z H to article 243 Z T तक ये तीन नए आर्टिकल जो हैं ये इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। एंड पार्ट की बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे नाइन्थ बी पार्ट जो है कॉन्स्टिट्यूशन में जो कि Co-operative societies के साथ डील करता है, ये तीन नए आर्टिकल और ये पार्ट जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन में ऐड किया जाता है। उसके बाद तीन नए आर्टिकल्स किस में रहते हैं। नाइनटीन्थ आर्टिकल जैसा कि आप जानते हैं कि राइट टू फ्रीडम के रिलेटेड है, तो यहाँ पर जो है Co-operative societies को फ्रीडम दी गई कि आप Co-operative societies जो है बना सकते हैं। कोई भी इंसान जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा करता है वो कोऑपरेटिव सोसाइटी जो है वो बना सकता है और उससे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शन मिलेगी। उसके बाद आर्टिकल 43 बी जो है ये कहता है, इसके द्वारा ये कहा जाता है कि state shall endeavour to promote the volunteer formation, autonomous functioning, democratic control and professional management of cooperative societies. तो यहाँ पर स्टेट को, बिल्कुल गवर्नमेंट्स को भी ये कहा गया कि आप Co-operative societies जो हैं उन्हें बनवाइए, लेकिन ये प्रिंसिपल्स जो हैं वॉलंटरी फॉर्मेशन के, ऑटोनॉमी के, डेमोक्रेटिक कंट्रोल के, प्रोफेशनल मैनेजमेंट के, इन सबको, इन सब के तहत जो हैं Co-operative societies जो हैं उनके अंदर जो है cooperative societies बननी चाहिए, इन रूल्स के बाहर जाकर cooperative societies नहीं बननी चाहिए। एंड तीसरा पार्ट जो था, तीसरा जो था वो नाइनटीन ए जो पार्ट डाला गया, टू फोर्टी थ्री वाला जो है वो हम इसके बाद पढ़ रहे हैं डिटेल में, सब एक हर एक सेक्शंस को पढ़ेंगे। पहले पार्ट नाइन जो है वो डाला गया, पार्ट नाइन में जो है ये आर्टिकल रखे गए two forty three Z H से लेकर two forty three Z T तक। तो क्या थे ये आर्टिकल? ये यहाँ पर ये आर्टिकल जो है प्रोवाइडेड हैं, आप चाहें तो इन्हें याद कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट हैं, शायद इनमें से कुछ पूछा जा सकता है कि article two forty three Z L वगैरह किससे रिलेटेड है, तो एक नज़र जो है आप इन आर्टिकल्स पर ज़रूर दे दीजिएगा एंड देखिएगा कि कौन सा आर्टिकल जो है वो किसके रिलेटेड है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, प्रोविजंस की बात करते हैं। तो पहला प्रोविजन इनकॉर्पोरेशन का रहा कि co-operative societies को इनकॉर्पोरेट करने का हक जो है, यानी अपने इनकॉर्पोरेट यानी उनको कौन जो है हक देगा रजिस्ट्रेशन का, कौन उनकी मैनेजमेंट को कंट्रोल करेगा, कौन उन्हें डायरेक्शन देगा। तो इनकॉर्पोरेशन में जो है कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू ये कहा गया कि स्टेट लेजिस्लेचर रहेगा, यानी जो भी कोऑपरेटिव सोसाइटी जिस भी रिस्पेक्टिव स्टेट में जो है वो देखी जाती है, वहाँ जिस स्टेट में बनी है उस स्टेट का ही स्टेट लेजिस्लेचर जो है उस cooperative societies की इनकॉर्पोरेशन, उनकी रेगुलेशन और उनकी वाइंडिंग अप के लिए ज़िम्मेदार रहेगा और वही जो है cooperative societies को बनाएगा। प्रिंसिपल्स जो हैं वो फॉलो ज़रूर करने पड़ेंगे उन्हें, वॉलंटरी फॉर्मेशन के, डेमोक्रेटिक मेंबर कंट्रोल के and members economic participation and autonomy, ये सब हमने पिछले लेक्चर में डिस्कस किया था। तो इन प्रिंसिपल्स को फॉलो करते हुए जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बनाने हैं cooperative societies की मैनेजमेंट के लिए, उसका हक जो था वो स्टेट गवर्नमेंट को दिया गया, ना कि सेंट्रल गवर्नमेंट को दिया गया। ओके, उसके बाद सेकंड provision में कहा गया कि जो मेंबर ऑफ बोर्ड बनेगा, मेंबर ऑफ बोर्ड सॉरी, तो मेंबर ऑफ बोर्ड और ऑफिस बियरर्स का कितने नंबर रहेंगे, यानी कितने मेंबर जो हैं ऑफिस बियरर के और मेंबर ऑफ बोर्ड के होने चाहिए और उनका क्या टेन्योर रहेगा, इसकी इसकी बात कही गई। और नंबर ऑफ मैन मेंबर्स का कहा गया कि जितना भी बोर्ड डिसाइड करेगा, ठीक है, जो मेंबर ऑफ बोर्ड के कितने मेंबर होंगे वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी, स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करेगी, या फिर स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया गया कोई बोर्ड जो होगा वो डिसाइड करेगा कि कितने मेंबर जो है एक बोर्ड में होने चाहिए जो कि पूरी मैनेजमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा cooperative societies की। लेकिन मैक्सिमम नंबर जो रखा गया किसी भी cooperative societies के जो बोर्ड ऑफ मेंबर रहेंगे उनका मैक्सिमम नंबर इक्कीस से ऊपर नहीं होना चाहिए। इक्कीस से कम कम कितने मेंबर रखने हैं ये या तो स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करेगी या तो स्टेट लेजिस्लेचर के द्वारा बनाया गया कोई बोर्ड डिसाइड करेगा कि इक्कीस से कम कितने मेंबर होने चाहिए। मैक्सिमम इक्कीस रख सकते हैं, इक्कीस से ऊपर आप जो हैं इनके डायरेक्टर्स नहीं रख सकते। ओके, रिजर्वेशन की पॉलिसी जो है उसका भी ध्यान दिया गया और उसमें कहा गया कि इन इक्कीस में से एक सीट जो है एस टी एस सी के लिए रिजर्व होगी और दो सीट्स जो हैं वो वीमेंस के लिए रिजर्व रहेंगी इस मेंबर ऑफ बोर्ड में जो कि cooperative societies की मैनेजमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेगा। लेकिन ये रिजर्वेशन तभी दी जाएगी if the mem if their members from such categories are present in cooperative society. बिल्कुल कि अगर उस कोऑपरेटिव सोसाइटी में इस कैटेगरी के मेंबर अगर मौजूद हैं तभी उनको रिजर्वेशन दी जाएगी, अदरवाइज़ अगर उस कैटेगरी के मेंबर किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में नहीं मौजूद हैं तो उनको रिजर्वेशन नहीं दी जाएगी। मान लीजिए कोऑपरेटिव सोसाइटी है, वहाँ पर एक भी मेंबर अगर एसटी या एससी का है तो एक सीट उसे रिजर्व मिलेगी ज़रूर। और अगर उस सोसाइटी में वीमेंस जो हैं, एक भी वीमेन मौजूद है तो वीमेंस को भी दो सीट जो हैं वो रिजर्व रहेंगी। लेकिन अगर मान लीजिए किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में कोई भी एसटी का एससी का मेंबर नहीं है, वहाँ पर उसको रिजर्वेशन जो है वो नहीं दी जाएगी। ओके, और किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में अगर कोई वीमेन मेंबर वीमेन मेंबर भी नहीं है तो वीमेंस की रिजर्वेशन भी नहीं होगी फिर उसके बाद। ओके, टर्म जो है वो क्या रखी गई, मेंबर ऑफ बोर्ड जो कि सिलेक्ट होंगे डेमोक्रेटिक प्रोसेस के थ्रू सिलेक्ट होंगे, तो उनकी टर्म रखी गई five year from the date of election. ठीक है, तो पाँच साल जो है उनकी टर्म रखी गई कि पाँच साल तक वो मेंबर बने रहेंगे और उसके बाद फ्रेश इलेक्शन होंगे और नए बोर्ड का गठन होगा। ओके, उसके बाद एक और स्टेट लेजिस्लेचर को पावर दी गई कि अगर इन 21 मेंबर के अलावा स्टेट लेजिस्लेचर को अगर ऐसा लगे कि किसी भी एक्सपीरियंस स्किल्ड या टेक्निकल या प्रोफेशनल फील्ड से किसी एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है तो स्टेट लेजिस्लेचर जो है दो एक्स्ट्रा मेंबर जो हैं इस बोर्ड में इंक्लूड कर सकती है किसी भी टेक्निकल प्रोफेशनल फील्ड में से, और ये दो मेंबर इन 21 मेंबर के अलावा रहेंगे, लेकिन ये इन्हें सिर्फ फंक्शनल डायरेक्टर कहा जाएगा। ठीक है, ये सिर्फ अपनी एक्सपर्टीज़ शेयर करेंगे, अपने व्यूज़ शेयर करेंगे। इन्हें जो है इलेक्शन जो होगा कोऑपरेटिव सोसाइटी का उसमें कोई वोट का अधिकार नहीं दिया जाएगा और ना ही इन्हें आप ऑफिस बियरर के तौर पर सिलेक्ट कर सकेंगे। तो इनका सिर्फ फंक्शन का काम रहेगा, सिर्फ एडवाइस देने का काम रहेगा, सिर्फ एक्सपर्टीज़ का काम रहेगा। ठीक है, तो ये एक पावर जो है स्टेट लेजिस्लेचर को अलग से दी गई। नेक्स्ट है election of member of board की जो मेंबर मेंबर ऑफ बोर्ड जिसके बारे में अभी हमने पढ़ा, इसका इलेक्शन कौन करवाएगा, इसकी पावर किसके हाथ में रहेगी। तो इसमें कहा गया कि state sorry election shall be conducted before the expiry of term of previous board. कि सबसे पहले तो इलेक्शन होंगे कब, कि जब भी प्रीवियस बोर्ड जो है इसकी टर्म एक्सपायर होने वाली है उससे पहले पहले ही जो है नए बोर्ड के इलेक्शन हो जाने चाहिए। ऐसा नहीं कि उनकी टर्म ख़त्म हो उसके बाद इलेक्शन हो एंड इन बिटवीन जो है वो गैप रह जाए। इलेक्शन प्रीवियस टर्म ख़त्म होने से पहले ही आपको इलेक्शन करवाने हैं ताकि जो टर्म जब ख़त्म हो प्रीवियस बोर्ड की तो नया बोर्ड जो भी सिलेक्ट हुआ है वो बिल्कुल कंटिन्यूअस फंक्शनिंग कर सके। तो किसको हक दिया गया ये इलेक्शन करवाने का, तो superintendence direction and preparation of electoral roll and the conduct of election जो है shall vest in the body provided by state legislature. ठीक है, तो स्टेट लेजिस्लेचर जो होगा उस रिस्पेक्टिव स्टेट का वो एक बॉडी बनवाएगा, यानी वो एक अपनी बदौलत अपने ऑटोनोमस बॉडी बनवाएगा और वो ऑटोनोमस बॉडी जो है वो cooperative societies के इलेक्शन करवाएगी। तो कौन इलेक्शन करवाएगा? जो भी बॉडी जो कि स्टेट लेजिस्लेचर बनवाएगी वही जो है इस इलेक्शन के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे डेमोक्रेटिक प्रोसेस के अंदर। ओके, नेक्स्ट बात करें तो उसके बाद आती है तो अगली जो अगला provision रखा गया वो था सुपर सेशन और suspension of board and interim management. तो देखिए सुपर सेशन और सस्पेंशन वर्ड का पहले मतलब समझ लेते हैं। सुपर सेशन का मतलब होता है किसी एक इंसान को निकालना और उसकी जगह दूसरे इंसान को रिप्लेस कर देना उसकी जगह, इसे हम सुपर सेशन कहते हैं। यानी एक बोर्ड को अगर निकाला गया और उसकी जगह दूसरा बोर्ड जो है वो फंक्शन करना शुरू हो जाए तो इसे हम सुपर सेशन कहेंगे। सस्पेंशन जो है ये वर्ड आपने काफ़ी बार सुना होगा कि ये सस्पेंड किया गया है, वो सस्पेंड किया गया है। सस्पेंशन का सिंपल मतलब अगर हम देखें तो किसी भी इंसान को टेम्परेरी पीरियड के लिए अपने काम काज करने से रोकना, ओके, लेकिन उसकी जगह कोई और रिप्लेसमेंट नहीं आती, वो इंसान जो है वो वापस आता है थोड़ी देर बाद, कुछ देर के लिए हाँ उसको अपनी फंक्शनिंग ज़रूर रोकनी पड़ती है। तो सस्पेंशन और सुपर सेशन का मतलब ये होता है। तो प्रावधान ये भी रखा गया कि अगर मान लीजिए बोर्ड जो है उसकी फंक्शनिंग को सस्पेंड किया गया या फिर उसको सुपरसीड किया गया किसी और बोर्ड के साथ, तो तब वो सस्पेंशन या सुपर सेशन के बीच का जो पीरियड है वो कितना रहने वाला है और इलेक्शन जो है वो कितनी देर में करवाए जाने चाहिए। तो सबसे पहले तो सस्पेंशन या सुपर सेशन क्यों होगी? अगर प्रीवियस बोर्ड जो है वो डिफ़ॉल्ट कर जाए या वो अपनी ड्यूटीज़ परफॉर्म करने में कोई नेगलेक्ट करता है या फिर वो देशद्रोह का कोई काम कर देता है या फिर वो सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशन में एक दिखावे की तरह स्लेटमेट की तरह काम कर रहा है, कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक काम नहीं कर रहा है, बोर्ड की फंक्शनिंग जो है वो प्रॉपर नहीं हो पा रही है, या फिर मान लीजिए कि इलेक्शन जो है वो या तो वक्त पर नहीं हो पाए या फिर इलेक्शन जो है वो रूल्स के मुताबिक नहीं हो पाए, फेयर इलेक्शन नहीं हो पाए, तो इन सारे केसेस में क्या होगा कि बोर्ड जो होगा वो सस्पेंड भी हो सकता है और सुपरसीड भी हो सकता है। तो कितना मैक्सिमम पीरियड रखा गया किसी भी बोर्ड की सस्पेंशन या सुपर सेशन में cooperative societies में, तो वो रखा गया है मैक्सिमम छः मंथ, यानी छः महीने तक आप, छः महीने से ज़्यादा जो है एक बोर्ड को ना ही सस्पेंड किया जा सकता है ना ही उसको सुपरसीड किया जा सकता है। तो अब एक सवाल ये भी आता है कि छः महीने मान लीजिए एक बोर्ड को सस्पेंड किया गया, दूसरा बोर्ड जो है वो छः महीने बाद वर्किंग करने आएगा इलेक्शन के बाद, लेकिन उन छः महीनों में क्या होने वाला है, तो उन छः महीने में cooperative societies की मैनेजमेंट के लिए स्टेट लेजिस्लेचर क्या करेगी कि वो इस पीरियड में एक सिविल सर्वेंट जो है एडमिनिस्ट्रेटर, जिसका नाम, जिसको हम कहेंगे एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो अपॉइंट करेगी स्टेट गवर्नमेंट, और वो एडमिनिस्ट्रेटर जो है वो इन छः महीने में इन cooperative societies की मैनेजमेंट के लिए भी रिस्पॉन्सिबल रहेगा और उसको इन छः महीने के अंदर जो है अगली cooperative societies के इलेक्शन भी करवाने हैं, और उसके बाद जो भी cooperative societies में जीतेगा, जो भी मेंबर बनेगा, जो भी बोर्ड बनेगा, वो फिर टेक ओवर करेगा छः महीने छः महीने के बाद। ओके, एक चीज़ और याद रखिएगा कि कुछ स्टेट्स हैं, कुछ Co-operative societies ऐसी हैं जो जिन्हें कि सुपरसीड या फिर सस्पेंड नहीं किया जा सकता। तो ऐसी सोसाइटीज़ कौन हैं? तो कोई भी ऐसी सोसाइटी जो कि गवर्नमेंट के द्वारा फंडेड नहीं होती या फिर गवर्नमेंट के किसी भी कोऑपरेटिव सोसाइटी में मान लीजिए कोई शेयर होल्डिंग नहीं है, यानी गवर्नमेंट का एक रुपये का भी किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी के साथ अगर लिंक नहीं है, डिपेंडेंसी नहीं है, गवर्नमेंट ने किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी को लोन नहीं दे रखा है, तो जिस कोऑपरेटिव सोसाइटी का गवर्नमेंट के साथ ज़ीरो लिंक है फाइनेंशियल टर्म्स में अगर हम कहें, उस कोऑपरेटिव सोसाइटी को सस्पेंड करने का या सुपरसीड करने का गवर्नमेंट को कोई भी अधिकार नहीं होगा। वो कोऑपरेटिव सोसाइटी वो अपने दम पर चलती रहेगी। ओके, तो ये एक्सेप्शन जो है वो ज़रूर है सस्पेंशन को लेकर। नेक्स्ट देखते हैं तो ऑडिटिंग की बात आती है। Co-operative societies जो है उनकी ऑडिटिंग कब कब होनी है और कौन करेगा। तो Co-operative societies की ऑडिटिंग के लिए कहा गया कि at least one per financial year, कि एक फाइनेंशियल ईयर में एटलीस्ट एक बार ऑडिटिंग जो है हर कोऑपरेटिव सोसाइटी की वो होना ज़रूरी है। और प्रेफरेबली कब की जाती है? Within six month of the closure of financial year, कि फाइनेंशियल ईयर के पहले छः महीने में ऑडिटिंग नहीं की जाती, बल्कि जो आखिर के छः महीने होते हैं जब वो क्लोज होने वाला होता है, यानी second half the of the financial year, तब ऑडिटिंग जो है वो करवानी है। तो करेगा कौन? तो ऑडिटर या ऑडिटिंग फर्म जो फर्म जो है ये अपॉइंट कौन करता है? जनरल बॉडी ऑफ कोऑपरेटिव्स। तो कोऑपरेटिव सोसाइटी की जो जनरल बॉडी होती है वो किसी भी ऑडिटर को, जो भी ऑडिटर जो है ऑडिटिंग करने के लिए चुना जाएगा, या ऑडिटिंग फर्म कौन सी फर्म से उस ऑडिटर को बुलाना है, इसका सिलेक्शन जो है वो कौन करता है? वो कोऑपरेटिव सोसाइटी की जो बोर्ड होता है वही करता है। लेकिन क्या करता है कि इस बोर्ड को बिल्कुल ऐसी नहीं है कि इंडिपेंडेंस है कि वो पूरा जो है अपने बदौलत कहेगा। इस बोर्ड को जो है गवर्नमेंट जो है, यानी स्टेट गवर्नमेंट जो है, ये कुछ इंसानों की लिस्ट जो है वो अप्रूव, कुछ इंसानों के कुछ ऑडिटर्स के नाम अप्रूव करके देगी। यानी स्टेट गवर्नमेंट एक बिल्कुल पैनल बना के देगा, एक लिस्ट बना के देगा ऑडिटर्स की, ऑडिटिंग फर्म की, और उसी लिस्ट के अंदर से ही फिर जनरल बॉडी जो रहेगी कोऑपरेटिव्स की, उन्हें सिलेक्शन करनी होगी ऑडिटर्स की। तो पूरे फ्री नहीं रहते यहाँ पर कोऑपरेटिव्स अपना ऑडिटर सेलेक्ट करने के लिए। गवर्नमेंट का जो अप्रूव पैनल हो रहता है उसी के बीच में से ही इनको सिलेक्शन किसी ना किसी ऑडिटर की करनी पड़ती है। ओके, उसके बाद स्टेट लेजिस्लेचर जो है ये टाइम टू टाइम provision और मिनिमम क्वालिफिकेशन भी जो है उस ऑडिटर की डिसाइड करती है। यानी ऐसा नहीं है कि बिल्कुल कोई भी आके इंसान जो है वो ऑडिटिंग कर सकता है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी की। इसके लिए एक प्रेस्क्राइब क्वालिफिकेशन रखी जाती है, मिनिमम क्वालिफिकेशन रखी जाती है, और जो ऑडिटर उस क्वालिफिकेशन को मैच करता है, उस एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के ऊपर खरा उतरता है, उसी को ही गवर्नमेंट जो है फिर पैनल के अंदर रखती है, और उस पैनल को जनरल बोर्ड जो होता है कोऑपरेटिव सोसाइटी का, उनमें से एक को सिलेक्ट करके ऑडिटिंग के लिए बुलाया जाता है। ओके, नेक्स्ट है जनरल बॉडी मीटिंग जो है co-operative societies की। तो जनरल बॉडी मीटिंग जो है इसमें क्या रहता है कि जितने भी मेंबर रहते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी के वो आकर एक जगह बैठते हैं, मीटिंग करते हैं एंड जो भी अपनी पॉलिसीज़ हैं उनको डिसाइड भी किया जाता है। जो ऑडिटिंग रिजल्ट आता है वो सबके सामने पेश किया जाता है। हर एक इन्फॉर्मेशन जो है वो हर मेंबर के साथ जो है शेयर की जाती है इस मीटिंग में। और ये मीटिंग कब कब होती है, तो इस मीटिंग का भी यही प्रावधान है कि कम से कम एक साल में एक मीटिंग जो है वो ज़रूर होनी चाहिए जिसमें ये सारे मुद्दे जो हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट वो डिस्कस किए जाते हैं। और प्रेफरेबली इसका भी ऑडिटिंग की तरह ही है कि फाइनेंशियल ईयर के जो आखिर के छः मंथ रहेंगे क्लोजर के, उसके अंदर जो है ये जनरल बॉडी मीटिंग जो है ये होनी चाहिए। ओके, नेक्स्ट है राइट टू इन्फॉर्मेशन की मेंबर्स जो रहेंगे सोसाइटीज़ के, co-operative societies के, उन्हें क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आप दोगे और क्यों दोगे, कैसे दोगे। तो देखिए सबसे पहले तो co-operative societies का हमने यही पढ़ा है कि ओपन है सबके लिए, वॉलेंटियर है और यहाँ पर हर कोई ऑनर है, तो हर कोई ऑनर है तो हर किसी को हर चीज़ की डिटेल जो है वो मिलनी चाहिए, ये इनका बिल्कुल अधिकार रहता है। तो ये राइट रहता है एवरी मेंबर का कि वो कोई भी सोसाइटी की बुक जो है उसे एक्सेस कर सकते हैं, कोई भी इंफॉर्मेशन अगर उन्हें चाहिए तो वो ले सकते हैं, कोई भी अकाउंट की भी इंफॉर्मेशन अगर चाहिए क्योंकि co-operative societies में पैसा कहाँ से आ रहा है, पैसा जा कहाँ रहा है, ये भी पूरी इन्फॉर्मेशन लेने का उन्हें हक है। और बिल्कुल ये एक एप्लीकेशन देकर जो भी इन्फॉर्मेशन इन्हें चाहिए होती है बोर्ड मेंबर से वो ये हासिल कर सकते हैं। ठीक है, तो इसे इसी चीज़ को हम कहते हैं कि क्यों कोऑपरेटिव सोसाइटी में हर एक मेंबर जो है वो इसकी मैनेजमेंट में पार्टिसिपेट कर, करता है। और उसके साथ साथ बोर्ड का ये भी हक रहता है कि co-operative societies के जो मेंबर हैं उन्हें एजुकेशन भी देना और उन्हें ट्रेन भी करना, ताकि वो इसकी मैनेजमेंट जो है उस मैनेजमेंट में पार्टिसिपेशन कर सके। ओके, नेक्स्ट है पेनाल्टीज़ की बात आती है कि पेनाल्टीज़, अब ऐसा नहीं है कि co-operative societies जो हैं उन्हें आप पीनल प्रोविजंस के अंदर नहीं लग कर सकते। जैसा कि हमने पिछली बार भी पढ़ा था कि ये एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, तो गलती करेगी तो इसको भी सज़ा मिलेगी। और दूसरा है कि co-operative societies के अंदर अगर कोई ऑफिसर बाहर से अपॉइंट किया गया, मान लीजिए एडमिनिस्ट्रेटर जब अपॉइंट किया गया उसने कोई गलती की, उसे भी पेनल्टी मिलेगी। और मान लीजिए कोई ऑडिटर जब अपॉइंट किया गया, उस ऑडिटर ने अगर कोई धोखाधड़ी की है co-operative societies की ऑडिटिंग में, उसको भी जो है प्रॉपर पेनल्टीज़ के अंदर रखा गया है। ठीक है, तो पेनल्टीज़ कौन डिसाइड करेगा? स्टेट लेजिस्लेचर जो है ये पेनल्टी डिसाइड करती है। एंड फाइनली जो है इंटरप्रेट कौन करता है, यानी डिसाइड कौन करता है, ये लीगल मैटर है, ये कोर्ट के पास ही जाता है। तो स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करती है कि क्या पेनल्टीज़ रहेंगी किस ऑफेंस के लिए। तो केसेस क्या रह सकते हैं, मान लीजिए किसी ने फॉल्स स्टेटमेंट दी है अकाउंट्स को लेकर या रिटर्न्स को लेकर, तो वो पीनल प्रोविज़न के अंदर जो है उसे बुक किया जाएगा। या फिर किसी ने समन, मान लीजिए गवर्नमेंट ने समन किया किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी के किसी भी मेंबर को और वो वहाँ पर नहीं जा सका, ये भी जो है पीनल प्रोविजंस के अंदर आता है। या फिर मान लीजिए कोई करप्ट प्रैक्टिस जो है या तो कोऑपरेटिव का मेंबर कर रहा है या बाहर से कोई ऑफिसर अपॉइंट किया गया है वो करप्शन भी कर रहा है किसी कोऑपरेटिव सोसाइटी में, तो वो भी पीनल प्रोविजंस के अंदर बुक किया जाएगा, जो भी स्टेट लेजिस्लेचर डिसाइड करेगी और जो वर्डिक्ट जो है वो जुडिशरी वगैरह जो भी वहाँ की होगी वो देगी। ठीक है, तो पीनल प्रोविजन जो हैं ये भी रखे गए हैं क्योंकि ये एक लीगल सेपरेट एंटिटी है। उसके बाद कुछ और इश्यूज रहते हैं, जैसे कि हमने कहा कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर ही जो है cooperative societies आती हैं, लेकिन कुछ मल्टी स्टेट cooperative societies भी होती हैं जिनका एक स्टेट के अंदर काम नहीं रहता बल्कि वो मल्टीपल स्टेट्स में वर्किंग करती हैं। मान लीजिए एक कोई कोऑपरेटिव सोसाइटी वो आठ दस स्टेट्स में इकट्ठे काम कर रही है, तो उस कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ को मैनेजमेंट करने का हक जो है वो स्टेट गवर्नमेंट की बजाय जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रहेगा, और वहाँ पर जो रूल्स बनाए जाएंगे वो स्टेट लेजिस्लेचर के नहीं बनाए जाएंगे, वो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट बनाएगी, वो पार्लियामेंट बनाएगी। तो मल्टी cooperative societies के मामले में थोड़े प्रोविजंस जो हैं वो आपको अलग देखने को मिलते हैं उनकी मैनेजमेंट को लेकर, डायरेक्शन को लेकर। ओके, उसके बाद एक रहता है यूटीज़ के ऊपर क्या ये जो भी 97 Constitutional Amendment Act के रूल्स हैं ये लागू होंगे कि नहीं। तो बिल्कुल यूटीज़ के ऊपर जो है ये रूल्स लागू रहेंगे, अगर वहाँ पर कोई इंटरफेरेंस प्रेसिडेंट की तरफ से नहीं आती है तो सेम रूल एप्लीकेबल रहेंगे हर एक यूटी के ऊपर। लेकिन मान लीजिए कि अगर प्रेसिडेंट ऑफ द इंडिया चाहते हैं कि किसी भी यूटी के अंदर जो है ये रूल लागू ना हो तो वो इस रूल्स को लागू होने से रोक सकते हैं, या फिर वो सारी यूटीज़ में भी रोक सकते हैं, वो किसी एक यूटी में भी रोक सकते हैं, वो उनके मुताबिक डिसाइड किया जाएगा, क्योंकि यूटीज़ के मामले में फाइनल अथॉरिटी वो प्रेसिडेंट के पास रहती है। तो यूटीज़ का जो भी फैसला रहेगा, यूटीज़ की डिसीजन, यूटीज़ के ऊपर रूल लागू होंगे या नहीं होंगे, वो सारा फैसला जो है वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा डिसाइड किया जाएगा और वो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ही डिसाइड करेंगे कि यूटी के ऊपर जो है ये कानून लागू होंगे या नहीं होंगे। ओके, दूसरा रहेगा कि जब ये लॉ मान लीजिए ये 97 Constitutional Amendment 2011 में आता है, तो उससे पहले काफ़ी सारे कानून रहते हैं जो कि 2011 से पहले cooperative societies के रिलेटेड जो है वो अलग अलग स्टेट्स में एग्जिस्ट कर रहे हैं। तो 97 Constitutional Amendment में ये कहा गया कि जो भी आप जो भी प्रोविज़न रखे गए उसके मुताबिक जिन स्टेटों में रूल्स नहीं बने हैं वो नए रूल्स बनाएंगे, और जिन सोसाइटीज़ में ऑलरेडी रूल्स बने हुए थे वो अमेंडमेंट लाएंगे इस 97 Constitutional Amendment के मुताबिक।
लेकिन जो 2011 से पहले वाले रूल थे क्या वो बिल्कुल ख़त्म हो गए? ख़त्म हुए तो कब तक ख़त्म हुए? तो नाइन्टी सेवन Constitutional Amendment में ये कहा गया, ठीक है, कि कोऑपरेटिव्स के रिलेटेड जो भी रूल जो कि 2011 में यानी इस एक्ट के आने से पहले पहले किसी भी स्टेट में बने हुए थे वो एक साल तक काम करते रहेंगे। ओके, यानी एक साल जो है, मान लीजिए दो, 2011 मार्च 2011 में अगर ये रूल आए हैं तो मार्च 2012 तक वो जो पहले रूल्स हैं वो चलते रहेंगे, क्योंकि एक साथ आप आज रूल पास करो और कल स्टेट्स जो हैं वो उसको अमेंड करवा दें, ऐसा भी नहीं हो सकता, वक्त लगता है। और इसके लिए एक साल का वक्त जो है स्टेट्स को दिया गया कि एक साल तक आप पुराने रूल्स के मुताबिक चलिए और उन एक साल में आप अमेंडमेंट लाइए, न्यू रूल्स लाइए, और उसके बाद एक साल के बाद जो है वो आपको बिल्कुल इसी रूल्स के मुताबिक चलना पड़ेगा। ठीक है, तो एक साल तक या तो आप अमेंडमेंट किए कर दीजिए, ठीक है, उन रूल्स को बदलिए या फिर उन रूल्स को रिपील कर दीजिए। ठीक है, या तो अमेंडमेंट लाइए या तो रिपील कीजिए, एक साल में जो करना है करिए, स्टेट्स को ये कहा गया। और एक साल के बाद आपको इन रूल्स के मुताबिक ही चलना है, तो एग्जिस्टिंग रूल जो है वो एक साल तक लागू रहेंगे, ये इस प्रावधान के अंदर कहा गया। ओके, तो प्रोविजंस की बात करें तो प्रोविजंस यहीं तक रहें, यही मेन प्रोविज़न है जो इंडिया में Co-operative societies जो बनती हैं, जो मैनेज होती हैं, वो इन्हीं रूल्स के अंदर मैनेज होती हैं। तो अब हम देखेंगे कि 97 Constitutional Amendment की ज़रूरत क्यों पड़ी। Co-operative societies जो हैं, हमने पढ़ा था कि एटीन सेंचुरी, नाइनटीन सेंचुरी से ये Co-operative societies जो हैं एग्जिस्टेंस में हैं। तो 200 साल, 250 साल वर्किंग करने के बाद आखिर क्यों ऐसा रियलाइज़ होता है कि Co-operative societies जो हैं इन्हें कॉन्स्टिट्यूशन का दर्जा देना चाहिए, आखिर ऐसी उत्पत्ति हुई तो ऐसी ज़रूरत पड़ी तो क्यों पड़ी? तो सबसे पहले तो कहते हैं कि Co-operative societies 2011 तक जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी उसे काफ़ी हद तक जो है ये रियलाइज़ हो चुका था। तो Co-operative societies के एटीन नाइनटीन सेंचुरी में बनने के बाद से लेके 2011 तक जो कंट्रीब्यूशन रहा Co-operative societies का वो सब ने देखा। और ये कंट्रीब्यूशन जो है ये काफ़ी सारी इकोनॉमी की अलग अलग फील्ड्स में अगर हम देखें तो कोऑपरेटिव सोसाइटी का जो कंट्रीब्यूशन था वो बढ़ रहा था और बहुत सिग्निफिकेंट अमाउंट में बढ़ रहा था। काफ़ी कंट्रीब्यूशन जो था उसका हो चुका था, लेकिन फिर भी कंट्रीब्यूशन इतना होने के बावजूद भी काफ़ी सारी वीकनेसेस थी जो कि इसकी मैनेजमेंट में वो देखने को मिल रही थी। वो वीकनेसेस क्या थी कि इलेक्शंस जो थे वो पोस्टपोन्ड हो रहे थे। Co-operative societies के जो डेमोक्रेटिक प्रिंसिपल रखा गया था, हमने रॉचडेल प्रिंसिपल में पढ़ा, हमने आईसीएस के प्रिंसिपल में पढ़ा कि डेमोक्रेटिक मैनेजमेंट इसकी होनी चाहिए, तो वो बिल्कुल भी नहीं हो पा रही थी।
इलेक्शंस जो थे वो जब ख़त्म होते थे, मान लीजिए आज इलेक्शन होने हैं, आज टाइम पिछले प्रीवियस बोर्ड का टाइम ख़त्म हो रहा है, तो सालों साल इलेक्शन जो है वो नहीं होते थे क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन दर्जा नहीं था, कोई लॉज जो थे वो उनको बाइंड नहीं कर रहे थे, तो इलेक्शन अननेसेसरी पोस्टपोन हो रहे थे। नॉमिनेटेड एडमिनिस्ट्रेटर जो थे वो सालों काम कर रहे थे। यहाँ पर हमने देखा कि एडमिनिस्ट्रेटर कोई भी अपॉइंट होगा वो छः महीने से ज़्यादा काम नहीं करेगा, लेकिन फंक्शनिंग में अगर हम देख रहे थे इस अमेंडमेंट के आने से पहले तो एडमिनिस्ट्रेटर जब अपॉइंट किया गया जाता था वो सालों साल काम करता था, वो कोई इलेक्शन के ऊपर ध्यान नहीं देता था कि इलेक्शन करवाए जाएं या नहीं करवाए जाएं, सिर्फ और सिर्फ तो उन एडमिनिस्ट्रेटर जो भी अपॉइंट किया जाता था उसको सिर्फ अपने प्रॉफिट के साथ लेना देना था, उनको अपनी बाबूशाही चलानी थी। तो Co-operative societies जो हैं वो रूल्स के मुताबिक फंक्शन कर रही हैं या नहीं कर रही हैं, उनकी मैनेजमेंट कैसी रहनी चाहिए या नहीं रहनी चाहिए, इसका कोई भी फ़िक्र जो था उस एडमिनिस्ट्रेटर को नहीं रहता था। उसके बाद अकाउंटेबिलिटी जो थी इस इनकी मैनेजमेंट में, यानी जवाबदेही नहीं थी। जो भी एडमिनिस्ट्रेटर था वो कोई रिस्पॉन्सिबल नहीं था किसी चीज़ के लिए, कोई गड़बड़ भी हो जाती है तो कोई अकाउंटेबिलिटी उसकी नहीं रहती थी क्योंकि रूल्स ही नहीं एग्जिस्ट करते थे। उसके बाद प्रोफेशनलिज्म की बड़ी कमी थी, यानी जो भी इसकी मैनेजमेंट में आते थे बंदे वो किसी भी प्रोफेशनल फील्ड से नहीं आते थे। मान लीजिए कि हिस्ट्री का बंदा जो है वो आरबीआई का गवर्नर बना दिया गया या दूसरी फील्ड का बंदा जो है वो किसी और एक्सपर्टीज़ में डाल दिया गया, तो प्रोफेशनलिज्म नाम की जो चीज़ है उसको बिल्कुल भी फॉलो नहीं किया जाता था। एक आम इंसान को ऐसे टेक्निकल वर्क की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाती थी जिसका उसे कोई भी एक्सपीरियंस नहीं था, कोई भी जो था उसकी मैनेजमेंट उसका रोल बिल्कुल इनएफिशिएंट रहता था, जिसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम जो है Co-operative societies की एफिशिएंसी में उनकी मैनेजमेंट में देखने को मिलती थी। उसके बाद इन सब की वजह से क्या हुआ कि Co-operative societies की प्रोडक्टिविटी जो है उसमें काफ़ी कमी आई। Co-operative societies की जो सर्विसेज थी उनमें जो है काफ़ी कमी आनी शुरू हो गई और गवर्नमेंट को रियलाइज़ हुआ कि अब कुछ ना कुछ बदलाव जो है इन Co-operative societies को लेकर लाने चाहिए ताकि जो है ये Co-operative societies जो हैं वो स्ट्रेंथन हो सकें। तो स्ट्रेंथन करने के लिए जो है कुछ रूल्स बनाना ज़रूरी था, जिसके लिए गवर्नमेंट को लगा कि अब इनकी पब्लिक इंटरेस्ट में यानी लोगों का भी फ़ायदा होगा, अगर Co-operative society स्ट्रेंथन होंगी तो वो सर्विसेज देंगी अपने मेंबर्स को। मेंबर जो हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी के वो गरीब तबके के लोग ही रहते हैं, वीकर सेक्शन के लोग ही रहते हैं, तो उन लोगों की खुशी के लिए, उन लोगों की सर्विसेज के लिए जो था ये इंश्योर करना बहुत ज़रूरी था कि Co-operative societies जो हैं ये अपनी ऑटोनॉमी को मेंटेन रखें, इनकी डेमोक्रेटिक कंट्रोल हो, डेमोक्रेटिक फंक्शनिंग हो और इनकी मैनेजमेंट्स के लिए प्रोफेशनल फील्ड के बंदे जो हैं वो लाए जा सकें। हमने अभी देखा कि जो बोर्ड ऑफ मेंबर रहते हैं वो प्रोफेशनल ही रहते हैं, वो ऐसे नहीं कि आम इंसान को बोर्ड ऑफ मेंबर रख दिया जाता है, चुने जाते हैं हर फील्ड से एक सोसाइटी के अंदर अलग अलग फील्ड के बंदे जो हैं एग्जिस्ट करते ही हैं, उनमें अलग अलग स्किल्स के बंदे जो हैं उन्हें ही नॉमिनेट किया जाता है इलेक्शन के लिए। और उसके बाद भी हमने पढ़ा कि अगर गवर्नमेंट को लगता है कि अभी भी किसी फील्ड से अगर किसी इंसान की कमी है इस बोर्ड में, तो वो दो एक्स्ट्रा मेंबर्स जो हैं उन्हें नॉमिनेट भी कर सकते हैं। यानी प्रोफेशनल के ऊपर जो है, प्रोफेशनल मैनेजमेंट के ऊपर काफ़ी ध्यान दिया गया इस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू, जो कि इस अमेंडमेंट से पहले जो था वो काफ़ी ज़्यादा लैक कर रहा था। तो इन रीजंस की वजह से गवर्नमेंट को डिसाइड, गवर्नमेंट को ये रियलाइज़ हुआ कि अब जो है Co-operative societies को लेकर कुछ ना कुछ बदलाव जो हैं वो लाने ज़रूरी हैं, ताकि उनकी मैनेजमेंट, उनकी कंट्रोल को लेकर, उनकी ऑटोनॉमी को लेकर जो है उन्हें मजबूत किया जाए, ताकि वो लॉन्ग रन में लोगों की हेल्प कर सकती हैं, लोगों को सर्विस कर सकें एंड Co-operative societies जो हैं वो स्ट्रेंथन हो सकें, ताकि वो नेशन की जो इकोनॉमी, जो कंट्रीब्यूशन का रहा था इकोनॉमी में, उसकी और ज़्यादा कंट्रीब्यूशन आए, ना कि उसमें कुछ गिरावट आपको देखने को मिले। तो ये सब करने के बाद जब उन्हें रियलाइज़ हुआ कि Co-operative societies जो है उन्हें कॉन्स्टिट्यूशनल दर्जा दिया जाना चाहिए, तो ये अमेंडमेंट लाया गया। और उसके बाद Co-operative societies को सब्जेक्ट एंड सब्जेक्ट जो है, यानी सेवन्थ शेड्यूल में आपको पता है कि कुछ लिस्ट हैं, यूनियन लिस्ट हैं, स्टेट लिस्ट हैं, कॉन्क्यूरेंट लिस्ट हैं। तो सेवन्थ शेड्यूल की जो स्टेट लिस्ट थी, यानी स्टेट जिन जिन भी मैटर्स पर स्टेट कानून बना सकती है, तो सेवन्थ शेड्यूल की उस स्टेट लिस्ट में जो है Co-operative societies को एक सब्जेक्ट के तौर पर रखा गया एंट्री थर्टी टू में, ठीक है। यानी Co-operative societies जो है कौन सी लिस्ट में आती हैं, स्टेट लिस्ट में आती हैं सेवन्थ शेड्यूल की, और इनके फंक्शनिंग के रिलेटेड जो भी लॉज बनाने का अधिकार रहेगा वो स्टेट लेजिस्लेचर को रहेगा। लेकिन multi cooperative societies, multi state cooperative societies हैं, वो एक्सेप्शन ज़रूर हैं जो कि सेंट्रल के कंट्रोल के आती अंदर आती हैं और उन्हें यूनियन लिस्ट में रखा जाता है, ओके। और इसी के मुताबिक कहता है कि स्टेट लेजिस्लेचर जो हैं उन्होंने या तो अपने एक्ट्स जो हैं उन्हें अमेंड किया इस कॉन्स्टिट्यूशन के अमेंडमेंट एक्ट के आने के बाद, या तो उन्होंने अमेंड किया या तो उन्होंने रिपील किए पुराने एक्ट और नए एक्ट लाए, और रिस्पेक्टिव स्टेट्स में अलग अलग कानून जो है वो इन प्रिंसिपल्स के लाइन पर, यानी ये जो सेंटर ने डायरेक्शन दी थी इस ConstitutionalAmendmentAct के थ्रू, इन प्रिंसिपल्स के बेसिस पर जो थे उन्होंने नए कानून बनाए Co-operative societies को स्ट्रेंथन करने के लिए, ठीक है। तो इतना ही था आज की इस लेक्चर में। Co-operative societies की बिल्कुल फंक्शनिंग के लिए ये टॉपिक बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, जिसकी वजह से आपको काफ़ी जो है और भी आने वाले जो कंसेप्ट होंगे वो क्लियर हो जाएंगे। एंड इसके बाद जो है हम नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे जो हमारी लेजिस्लेशंस हुई हैं इंडिया में Cooperative societies को लेकर जो भी कानून में बदलाव हुए हैं उनके बारे में हम एक एक कानून अलग अलग पढ़ेंगे, right from the beginning of this cooperative societies until independence and until the present time of this amendment. ठीक है, तो वो भी हम देखेंगे अगले लेक्चर में। तो इस लेक्चर में इतना ही है। कोई भी अगर आपकी क्वेरीज हो तो आप छोड़ सकते हैं। पीडीएफ जो है वो आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और Mcqs जो हैं इसके रिलेटेड वो आपको थोड़ी देर के बाद ही वीडियो जो है वो मिल जाएगी। तो thanks for watching this video, thank you, have a nice day and अपनी फीडबैक जो है वो देते रहिए।